रवीश जी, ये बताइए कि ये अग्निपथ योजना क्या है?
भारत चार साल में भूतपूर्व हो जाने वालों का अभूतपूर्व राष्ट्र बन जाएगा।
अरे वाह, जब आपने काम बता ही दिया है तो इस योजना का नाम भी बता दीजिए।
इस योजना का नाम अग्निपथ नहीं, इसका नाम होना चाहिए भरी जवानी में भूतपूर्व बनाने की अभूतपूर्व योजना।
अब आप ये भी बता सकते हैं कि इस योजना में काम क्या होगा?
ऐसा लगता है जैसे सेना में मनरेगा शुरू हुआ है, जैसे मनरेगा में सौ दिन।
रवीश जी, गजब है, सेना में काम मिलने के बाद भी इसका विरोध हो रहा है। क्या देश को आप इसका कारण बता सकते हैं?
जिन लोगों की भर्ती होगी उनमें से 75 प्रतिशत जवान चार साल के बाद सेना से निकाल दिए जाएंगे।
अच्छा रवीश जी, गजब एंगल पकड़े हैं, तभी आप जैसे लोगों को मैग्सेसे अवार्ड मिल जाता है, वरना मुझे तो ये पता है कि इस योजना में चार साल के दौरान ऐसे अग्निवीर तैयार होंगे जिनके पास अनुभव होगा, जिनके हाथों में लाखों रुपए होंगे, जिनके मन में कुछ कर गुजरने का जज्बा होगा और साथ ही साथ जिनकी उम्र सिर्फ 21 साल ही होगी। मगर आप क्या कह रहे हैं?
नियम आया है कि चार साल में ही जवानों को बोरिया बिस्तर समेत सेना से रिटायर कर देना है।
अच्छा रवीश जी, आप तो इन अग्निवीरों का नया नामकरण कर रहे हैं। अच्छा, आपने इन्हें भड़काने और चिढ़ाने के लिए ये सब किया होगा।
निकाले जाने के बाद गांव-गांव में इन अग्निवीरों को निष्कासित वीर कहा जाने लगेगा।
वैसे अपनी बात आगे बढ़ाऊं, जरा पुण्य प्रसून जी का भी तर्क देख लीजिए।
गांव में शादियां होती हैं कि बेटा जो है सेना में लग गया, लेकिन जब यह पता चलेगा बेटा चार साल के लिए ही सेना में लगा है तो कौन अपनी बेटी देगा।
साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। इस समय आप जो पूरे देश में अग्निपथ योजना के विरोध में धरने प्रदर्शन की तस्वीर देख रहे हैं, कहीं तोड़फोड़ तो कहीं आगजनी, कहीं सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान तो कहीं लूटपाट। अब आपको इस विरोध प्रदर्शन के पीछे की हकीकत समझ में आ गई होगी। आपको यह समझ में आ गया होगा कि आखिर इसके पीछे किन लोगों का हाथ है। दरअसल मोदी विरोधियों ने इन लोगों को भड़काने की पूरी तैयारी कर रखी है। ये अग्निपथ योजना के बारे में बता नहीं रहे हैं बल्कि भड़का रहे हैं। और इन्हीं परिदृश्य में मैं आपके सामने, मतलब पूरी की पूरी योजना क्या है, अग्निपथ के बारे में किस प्रकार से भड़काया जा रहा है और सच्चाई क्या है, इसका खुलासा करने वाला हूं। पहला भड़काऊ मिथ क्या है, पहले ये सुनिए।
हम लोग अभी तेईस साल के बाईस साल का।
हो गए। आप क्या करेंगे सर बताइए क्या करेंगे?
चार साल के लिए उनको मिलेगा क्या बाद में?
एक साल पढ़ेगा, तीन साल वो नौकरी करेगा और उसके बाद वो क्या करेगा?
यानी सवाल यह है कि अग्निवीरों का भविष्य असुरक्षित है, यही सवाल खड़े किए जा रहे हैं। अब हकीकत क्या है यह समझने की कोशिश कीजिए, फैक्ट क्या है ये बता रहा हूं। जो एंटरप्रेन्योर्स बनने की इच्छा रखते हैं उन्हें फाइनेंशियल पैकेज के साथ बैंक लोन भी मिलेगा। मैं बता रहा हूं चार साल के बाद क्या होगा। जो आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं उन्हें बारहवीं क्लास के इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट और आगे पढ़ाई के लिए ब्रिजिंग कोर्स की सुविधा दी जाएगी। जो रोजगार पाना चाहते हैं उन्हें सीएपीएफ और राज्यों की पुलिस में प्राथमिकता दी जाएगी। उनके लिए कई सारे सेक्टर्स में अवसरों के द्वार खोल दिए जाएंगे, खुल जाएंगे। और ये मतलब आप देखिए कि अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग सेक्टर में आपके लिए कितने सारे अवसर खुल रहे हैं। अब अग्निपथ को लेकर दूसरा भड़काऊ मुद्दा क्या है यह भी आप समझ लीजिए।
जो भी अग्निवीर चार साल के लिए नौकरी करके आएगा, उन्होंने झूठा आश्वासन दे दिया है कि उनको पुलिस में नौकरी दी जाएगी। इनको तो दे दो पहले नौकरी।
21-22 साल के नौजवान को कहाँ अपने भविष्य के लिए वो कहाँ किसका दरवाजा खटखटाएगा।
यानी ये मिथ बनाया गया है कि अग्निपथ के परिणाम स्वरूप युवाओं के अवसरों में कमी आ जाएगी। अब आप इसकी हकीकत समझिए, इसकी सच्चाई क्या है। युवाओं के लिए आर्म्ड फोर्सेस में सेवा करने के अवसर कम नहीं होंगे बल्कि और बढ़ेंगे। आर्म्ड फोर्सेस में आने वाले वर्षों में अग्निवीरों की भर्ती, जो है वर्तमान भर्ती की तुलना में लगभग तीन गुना होगी। अब तीसरे भड़काऊ मुद्दे पर आइए और सवाल सुनिए।
आर्म फोर्सेस का जो इथॉस है, वैल्यूज हैं, जो हमारी जो हमारी ट्रेनिंग है, इज्जत है, नाम नमक निशानों से फर्क पड़ेगा।
ये भी एक सवाल है, देखिए कैप्टन अमरिंदर सिंह ने उठाया, ये मीडिया रिपोर्ट है। अग्निपथ भर्ती योजना पर भड़के बरसे कैप्टन अमरिंदर सिंह, कहा यह अलग-अलग रेजिमेंट्स के लिए मौत की घंटी जैसा। यानी ये मिथ क्रिएट कर दिया गया है, बन गया है कि रेजिमेंटल बॉन्डिंग प्रभावित होगी, लेकिन सच्चाई क्या है ये आप समझिए। रेजिमेंटल सिस्टम में कोई बदलाव नहीं किया गया है, वास्तव में इस पर और अधिक बल दिया जाएगा क्योंकि सर्वश्रेष्ठ अग्निवीरों का चयन होगा। इससे यूनिट की एकजुटता को बढ़ावा मिलेगा। अब चौथा भड़काऊ मिथ क्या है वो भी देख लीजिए।
चार साल में पहले साल, पहला साल तो ट्रेनिंग और 21-22 साल तक वो वापस आ जाएंगे, तो राष्ट्र की ना राष्ट्र की सुरक्षा में है।
यानी ये मिथ क्रिएट किया गया है कि यह आर्म्ड फोर्सेस के इफेक्टिवनेस को नुकसान पहुंचाएगा, मगर सच्चाई क्या है आप इसे समझने की कोशिश कीजिए। इस तरह के शॉर्ट टर्म एनलिस्टमेंट सिस्टम अधिकांश देशों में है। कई देशों में ये चीजें चल रही हैं जिसे पहले ही जांचा परखा जा चुका है। इसे एक चुस्त दुरुस्त सेना के लिए सर्वोत्तम माना गया है। अब आप ये रिपोर्ट देखिए, मैंने कुछ रिपोर्ट भी निकाली है।
यूरोप के कई देशों में इस तरह की सैन्य सेवाएँ देश के नागरिक देते हैं, जिसमें Austria, Denmark, Estonia, Finland, France, Greece, Lithuania, Sweden कई देश हैं। और यही नहीं, यूरोप के अलावा देश, दुनिया के कई देशों में मिलिट्री सर्विसेज को तो अनिवार्य बना दी गई है। भारत में ये नहीं है, भारत में तो अपनी मर्जी से जाइए या ना जाइए, लेकिन कई देश है जहाँ अनिवार्य है। आप देखिए, Israel, Bermuda, Brazil, Cyprus, Greece, Iran, North Korea, South Korea, Mexico, Russia, Singapore, Switzerland, Thailand, Turkey और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, यूएई। अब आप समझिए कि क्या चीजें ऑलरेडी पहले से चल रही हैं। यानी अब अग्निपथ के अग्निवीर भी दुनिया के अनुभवों के जो निचोड़ हैं उससे तैयार किए जा रहे हैं। और इसमें क्या होगा, पहले वर्ष में भर्ती होने वाले अग्निवीरों की संख्या सशस्त्र बलों की कुल संख्या का सिर्फ तीन प्रतिशत होगी। मतलब सिर्फ तीन प्रतिशत जिनके बारे में आप सवाल खड़े कर रहे हैं। इसके साथ ही चार साल बाद फिर से सेना में भर्ती होने से पहले अग्निवीरों के प्रदर्शन की जांच हो सकेगी। इससे सेना की सुपर वाइजरी रैंक्स के लिए जांचे परखे गए पर्सनल मिलेंगे। अब ये सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये सरकारी दस्तावेज को खंगाल कर आपको बता रहा हूं, जो कि मतलब उससे सेलेक्टिव चीजें निकाल करके लोगों को जो भड़काया जा रहा है, मैं आपको सच्चाई आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं। पांचवा भड़काऊ मुद्दा यह है कि अग्निवीर रिटायरमेंट के बाद समाज के लिए खतरनाक हो सकते हैं। पहले आप ये बयान सुनिए।
देश के नौजवान जो आर्म फोर्सेज में आप लोग, उनके भविष्य को असुरक्षित छोड़कर आप देश की सुरक्षा को कैसे मजबूत करेंगे?
इसका अर्थ आपने समझा, यानी ये मिथ क्रिएट किया गया है कि जैसे ही अग्निवीर रिटायर कर जाएंगे वो समाज के लिए खतरनाक हो जाएंगे, मतलब आतंकवादियों में शामिल हो जाएंगे। मगर सच्चाई क्या है ये समझने की कोशिश कीजिए। ये कहना भी अपने आप में भारतीय आर्म्ड फोर्सेस की इथोज और वैल्यूज का अपमान है, क्योंकि आपको क्या लगता है कि ये वहां यही सिखाया जाता है? और चार साल तक वर्दी पहनने वाले युवा अग्निवीर आजीवन देश के लिए प्रतिबद्ध रहेंगे। अभी भी आर्म्ड फोर्सेस से हजारों स्किल्स के साथ सेवानिवृत्त होते हैं, लेकिन उनके एंटी नेशनल फोर्सेस में शामिल होने का कोई उदाहरण नहीं है। एक सवाल यह भी है कि जो शॉर्ट सर्विस कमीशन से लौटकर आज आ रहे हैं, क्या वो आतंकवादी बन जाते हैं? ऐसा कोई उदाहरण तो दिखता भी नहीं है। साथियों, आजादी के बाद यह एक ऐतिहासिक मौका है जब प्रधानमंत्री मोदी देश के युवाओं का चरित्र बदलने के लिए एक साहसिक कदम उठा रहे हैं। हम सब ने देखा है कि इस देश की अधिकतर पार्टियों ने जब जब उनकी सरकारें बनी हैं तब तब उन्होंने युवाओं को सैन्य ट्रेनिंग देने की बात कही, लेकिन कभी किसी में इस प्रकार के कदम उठाने का साहस पैदा नहीं हुआ। सिर्फ मोदी सरकार ने ही इस प्रकार का कदम उठाने की पहल की है। इस अग्निपथ योजना से देश में युवाओं का एक ऐसा इकोसिस्टम तैयार होगा जो जरूरत पड़ने पर न केवल रियल वॉरियर की भूमिका अदा करेगा, बल्कि विकास के मोर्चे पर भी न्यू इंडिया के लिए डेवलपमेंट वॉरियर की भूमिका भी अदा करेगा। और यही तो समय की सबसे बड़ी ज़रूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।